जैसे ही थ्री डॉट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको आ जाता है meta verified. meta verified क्या है और इसको कैसे यूज़ करना है, तो यहाँ पे देखिए आप सब लोग यहाँ पे क्लिक करते हो मेटा वेरीफाई के ऑप्शन पे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे मैं दोस्तों आप सभी को समझा देता हूँ ये मेटा वेरीफाई क्या है और इसका क्या यूज़ होगा और इसका यहाँ पे किन किन चीज़ों में यूज़ होने वाला है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, अगर आपको ये ऑप्शन आया तो वीडियो को पूरा देखते रहिए। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता देता हूँ आप यहाँ पे आपको ये क्यों देखने को मिल रहा है, अब आपके instagram में ये वाला फीचर क्यों आया है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसका क्या यूजेस होगा, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूँ। अब देखिए आप सभी को भी यहाँ पे कुछ इस तरीके से यहाँ पे आप थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आप सभी को यहाँ पे मेटा वेरीफाई का ऑप्शन देखने को मिलता है। अब जैसे यहाँ पे आप इसके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से एक इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो ऐसे में मैं आप सभी को यहाँ पे एक एक चीज़ मैं आपको बारीकी से समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को देखते रहिए। अब यहाँ पे आपको देखने को मिलता है join the white list for Meta verify. अब join for white list for Meta verify क्या है मैं आपको ये सबसे पहले बता देता हूँ। आप यहाँ पे दोस्तों इनका जो है जो instagram का आपको यहाँ पे ब्लू टिक के बारे में तो पता होगा, वेरिफिकेशन बेस काफ़ी सारे लोगों को मिलता है, जिसकी ज़्यादा करके सेलिब्रिटी को मिलता है। तो ऐसे में ये अपडेट का मतलब है ये आपको क्यों आया है, क्योंकि आप, आप भी यहाँ पे ले सकते हो instagram का ब्लू टिक। उसके लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा यहाँ पे सब कुछ चीज़ें बताई गई है। और यहाँ पे आप सभी को एक लाइक एक मैसेज दिया गया है कि अभी आपको भी यहाँ पे ब्लू टिक मिलने वाला है, आपको कैसे मिलेगा और इसका यहाँ पे क्या मतलब है मैं आपको सब कुछ बता देता हूँ। आप यहाँ पे सबसे पहले आपको ऑप्शन देखने को मिलता है इन हैंड। यहाँ पे देखिए आपको वेरिफिकेशन का कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है, इनहेंस्ड वेरिफिकेशन, यानी कि let your followers now the real और फेक, मतलब कि अभी आप यहाँ पे अपने instagram के अकाउंट पे ब्लू टिक को ले सकते हो। इन दिनों दोस्तों काफ़ी सारे लोगों के साथ प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि उनकी फेक आईडी बनाई जाती है और इसी वजह से यहाँ पे जो है काफ़ी सारे लोगों के साथ स्कैम भी होता है। तो इसलिए यहाँ पे instagram ने एक यहाँ पे एक रूल ला के यानी कि एक रूल को लागू कर दिया है। आप यहाँ पे आप भी, आपको भी यहाँ पे instagram के अंदर ब्लू टिक मिलने वाला है। यानी कि इन्होंने साफ साफ बताया कि अभी आपको भी यहाँ पे instagram के अंदर ब्लू टिक मिला जाएगा, आपकी जो यहाँ पे फेक अकाउंट जो लोग बनाते हैं इसका झंझट खत्म हो जाएगा। अब आपको ये कैसे मिलेगा मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। अब देखिए इनके कुछ बेनिफिट्स हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो। प्रोटेक्टिव प्रोटेक्शन, यानी कि आपकी instagram के अकाउंट जैसे यहाँ पे ब्लू टिक लगाएंगे तो आपका आपकी instagram जो यहाँ पे टीम रहेगी आपके अकाउंट को बिल्कुल प्रोटेक्शन में रखेगी, हैक वैक का कुछ भी यहाँ पे प्रॉब्लम नहीं आएगा आपके instagram के अकाउंट में। तो यहाँ पे इन्होंने वही कहा है। और यहाँ पे आपको कहा है कि डायरेक्ट सपोर्ट के साथ आप बात कर सकते हो, कोई आपको इश्यू है अपने अकाउंट पे या कोई आप यहाँ पे आपके अकाउंट से यानी कि कोई आपकी अकाउंट की तरह ही सेम अकाउंट बना लेता है तो आप अपने instagram के अंदर जो है यहाँ पे सपोर्ट के अंदर जाके आप डायरेक्टली बात करके उसके अकाउंट भी आप चाहे तो हटा भी सकते हो और डायरेक्टली उनको बात भी कर सकते हो, ताकि पता चलेगा कि आपकी अकाउंट रियल है। तो यहाँ पे ये भी यहाँ पे बताया गया है। और यहाँ पे देखिए एक्सक्यूज़ एक्स्ट्रास, एक्स्ट्रास मतलब कि आप यहाँ पे आपको उसके लिए कुछ सब्सक्रिप्शन भी देना पड़ेगा। अब देखिए आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके से ज्वाइन वाइट लिस्ट का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो कुछ इस तरीके से यूरे वेट वाइट लिस्ट कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है और यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है ओके का। आप जैसे यहाँ पे ओके के ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखिए आप यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ अभी आपको ब्लू टिक मिलने के लिए क्या क्या चीज़ चाहिए होगा। अब यहाँ पे लर्न मोर के ऑप्शन पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे जैसे यहाँ पे मैं लर्न मोर के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ कुछ इस तरीके से यहाँ पे ओपन हो जाता है। अबाउट मीटा ऑन instagram काफ़ी सारे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। अबाउट मीटा आप यहाँ से जो इसकी इंफॉर्मेशन देख सकते हो, यहाँ पे सब कुछ बताया गया है। यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हो अबाउट मीटा और this feature is may be not available be is your located this time. यहाँ भी आपको एलिजिबल यानी कि इसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है, आपको कैसे मिलेगा, सब कुछ यहाँ पे बताया गया है। आप देख सकते हो meta verified सब्सक्रिप्शन यानी कि आपको यहाँ पे सब्सक्रिप्शन भी देना पड़ेगा। कितने का सब्सक्रिप्शन? ग्यारह सौ का सब्सक्रिप्शन आपको यहाँ पे हर महीने देना पड़ेगा। तो इसलिए यहाँ पे ये भी बताया गया है। इन दोनों आपको यहाँ पे प्राइस भी देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे देखिए वेरीफाई बेज भी आपको मिल जाएगा, एक्सेस अकाउंट, सपोर्ट मोस्ट, काफ़ी सारे काफ़ी सारे आपको यहाँ पे डिटेल देखने को मिल जाएंगे। और ऐसे में आप सभी को यहाँ पे एलिजिबल आपको मिलने के लिए क्या चाहिए, देखिए यहाँ पे यहाँ पे आपको यहाँ पे बताया गया है आपको मिलने के लिए आपकी अकाउंट जो है प्राइवेट नहीं होनी चाहिए, यानी कि प्रोफाइल आपका यहाँ पे पब्लिक होना चाहिए और यहाँ पे अठारह साल से आपको ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और आपके अकाउंट में टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लगना चाहिए तभी आपको मिलेगा। और अपने अकाउंट के अंदर प्रोफाइल आपको रहना चाहिए ताकि वो डिटेक्ट कर पाए कि आप रियल पर्सन हो। और यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड या फिर वोटर आईडी का ज़रूरत पड़ेगा ताकि उनको पता चले कि ये रियल पर्सन है, ठीक है। और काफ़ी सारे डिटेल्स है, आपको यहाँ पे कुछ भी डाउट है तो यहाँ पे आप आके भी पढ़ सकते हो। काफ़ी सारे इन्होंने यहाँ पे कहा गया है। तो कुछ इस तरीके से meta verified और ये जल्द आने वाला है, अभी तक यहाँ पे नहीं आया। अब यहाँ पे ज्वाइन लिस्ट पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे अभी वेटिंग दिखा रहा है। धीरे धीरे करके लोगों को मिलना शुरू हो जाएगा। इसकी सब कुछ टर्म कंडीशन आपको पढ़ के पेमेंट करके आपको ब्लू टिक मिल जाएगा आसानी तरीके से। मैंने आपको बताया, सब कुछ समझ में आ गया होगा। यदि आपको कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट बॉक्स में बता देना और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। instagram की और अपडेट्स चाहिए तो इन दिनों दोस्तों मैं आपको बताऊंगा आपको ब्लू टिक कैसे लेना है, सब कुछ मैं आपको बताऊंगा आने वाली वीडियो में। अगर आप चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में बता देना। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।